हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम एक नए विषय के ऊपर बात करेंगे। आज हम स्पिरिचुअल गाइडेंस की बात करेंगे। हम हमेशा टैरो कार्ड्स के साथ लव रीडिंग्स करते रहते हैं, फ्यूचर रीडिंग्स करते रहते हैं। आज जो थ्री पिक्चर्स आपको दिख रही हैं, इसमें तीनों ही देवियों की तस्वीरें हैं। आप लोगों को जो अच्छी लगती है आप उसे चुन सकते हैं। आज हम स्पिरिचुअल गाइडेंस लेंगे, आज हम भगवान की बात करेंगे, आज हम 2021 आने वाले साल के बारे में जानेंगे कि भगवान का आपके लिए क्या संदेश है, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, आपको किस तरफ जाने के लिए वो कह रहे हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें अपने जीवन में रास्ता दिखाई नहीं देता, हमें नहीं पता होता कि हमें कौन से रास्ते पर चलना चाहिए, हमारे लिए क्या रास्ता सही रहेगा। तो हमें क्या ज़रूरत पड़ती है? हमें ज़रूरत पड़ती है स्पिरिचुअल गाइडेंस की, हमें ज़रूरत पड़ती है उस यूनिवर्सल एनर्जीज़ के संदेश की, हमें ज़रूरत पड़ती है कि हमें कोई रास्ता दिखाए, हमारा हाथ पकड़कर हमें आगे ले जाए। तो ये रीडिंग आपके लिए मैंने इसीलिए बनाई है। ये रीडिंग जो है ये 2021 की रीडिंग है। पूरा साल आपके लिए क्या संदेश है, आपके लिए मैंने यहाँ पर तीन मैसेजेस लिए हैं। फर्स्ट मैसेज जो होगा वो यूनिवर्सल एनर्जीज़ की तरफ से आपके करियर के लिए होगा, आपके काम के लिए होगा, और सेकंड मैसेज आपकी हेल्थ के लिए होगा, और थर्ड मैसेज आपके रिलेशनशिप के लिए होगा। तो आप जो भी पाइल चूज़ करेंगे, यहाँ पर जो भी पिक्चर आप चूज़ करेंगे, उसके अकॉर्डिंग हर पिक्चर में आपको तीन मैसेज मैं दूंगी कि आपको कहाँ क्या करना है, क्या गाइडेंस है आपके लिए। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको संदेश अच्छे से मिल पाए और आप उसी तरफ फोकस कर पाएँ। तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं फर्स्ट पिक्चर की। जिन लोगों ने देवी माँ की इस पहली पिक्चर को चूज़ किया है, आपके लिए इनका संदेश क्या है, वो आपको कहाँ क्या गाइड करेंगी। चलिए यहाँ पर रीडिंग को मैं शुरू कर रही हूँ और आपके संदेश में पढ़ रही हूँ, आप उनको ध्यान से सुनें। पहला संदेश उनकी तरफ से आपकी, अ, करियर को लेकर है। जिन्होंने फर्स्ट पिक्चर को चूज़ किया है, आपका करियर कैसा होगा। आपके लिए यहाँ पर संदेश है कि आपको अपने आप पर विश्वास करना होगा। आपको अपने आप पर इतना ज़्यादा विश्वास करना है कि आपको पेशेंस के साथ अपने करियर को लेकर, अपने फाइनेंसेस को लेकर अपनी समझ का इस्तेमाल करना होगा। इस टाइम पर आपकी इंट्यूशंस बहुत डेवलप्ड होंगी और आप राइट डायरेक्शंस पर हमेशा चलेंगे। तो ये संदेश आपके लिए आया है करियर को लेकर, जिन्होंने फर्स्ट, अ, पिक्चर को चूज़ किया है। यहाँ पर देवी माँ का ये संदेश है आपके लिए कि आप बहुत ऊपर जा सकते हैं अगर आप अपनी विजडम का इस्तेमाल करते हैं, अगर आप भगवान पर विश्वास करते हैं। स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए ये समय बहुत अच्छा है। जो लोग काउंसलिंग में हैं, टीचिंग लाइन में हैं, ये प्रोफेशन आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे जिन्होंने इस पाइल को चूज़ किया है।
आप किसी को सलाह दे सकते हैं, किसी को एडवाइस कर सकते हैं, लोग आपकी बातों को सुनेंगे, आपकी बातें उनकी समझ में भी आएंगी और उन पर इम्प्लीमेंट भी होंगी। तो ट्रस्ट योर इंट्यूशन और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने की आपको ज़रूरत है। आप इमोशनली बहुत स्ट्रांग होंगे इस टाइम पर। स्पिरिचुअली ग्रोथ का ये टाइम है आपके लिए। करियर को लेकर आपको किसी बात की वरी की ज़रूरत नहीं है। पाइल नंबर वन जिन्होंने पिक्चर वन को चूज़ किया है, आपके लिए एजुकेशन लाइन, जहाँ पर आपको किसी को एजुकेशन देना हो, किसी को काउंसलिंग करनी हो, किसी को हीलिंग करनी हो, ये प्रोफेशन बहुत अच्छे रहेंगे और इन प्रोफेशन में बहुत ज़्यादा आप राइज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी और प्रोफेशन में भी हैं तो इस टाइम पर जितना आप अपने आप को अपने अंदर से जोड़ेंगे, इनर अपनी कॉन्शियसनेस की बात सुनेंगे, उतना ही आप ज़्यादा तरक्की करेंगे। यही मैसेज आपके लिए है, यही गार्डियन एंजल्स आपसे कहना चाहते हैं, यही देवी माँ का संदेश है। मेडिटेट कीजिए, प्रेयर्स कीजिए, ये समय आपके लिए बहुत ही वैल्यूएबल है। आप जितना ज़्यादा इन तरफ जाएंगे उतना ही आपकी प्रोग्रेस होगी, आपके करियर में आपको अचीवमेंट्स मिलेंगी। जो भी आपने मेहनत की है, हार्डवर्क किया है, उसका रिवॉर्ड इस साल आपको ज़रूर मिलेगा। 2021 आपके प्रोफेशन के लिए बहुत ही अच्छा साल है। नेक्स्ट मैसेज हम लेते हैं आपकी हेल्थ को लेकर कि यहाँ पर आपके लिए क्या मैसेज निकल कर आया है। नंबर वन पाइल जिन्होंने चूज़ किया है, आपके लिए स्पिरिचुअल गाइडेंस ये है कि आपकी हेल्थ इस टाइम पर बहुत अच्छी रहने वाली है। 21 आपके लिए हेल्थ को लेकर बहुत ही अच्छा साल है। ऐसे में आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको कॉस्मिक एनर्जीज़ के साथ जुड़ना है, आपको मदर अर्थ के साथ जुड़कर रहना है। जितना ज़्यादा आप मदर अर्थ के साथ यानी कि नेचर के साथ जुड़कर रहेंगे उतना ही आपकी हेल्थ इम्प्रूव होगी। तो आप जितना हो सके नेचर में रहें, जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें, आप जितना हो सके योगा करें, मेडिटेट करें और इसके साथ साथ नेचुरल लाइट यानी कि सनलाइट में रहें, सनलाइट को लेने की कोशिश करें, उतना ही आप हेल्दी रहेंगे। यही संदेश आपके लिए निकल कर आया है। आपको ज़्यादा एफर्ट नहीं करना, आपको रिलैक्स्ड रहना है। 2021 आपके लिए स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट का टाइम है, स्पिरिचुअल ग्रोथ का टाइम है। तो हेल्दी रहने के लिए नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल जितना करेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा है। आगे बात करते हैं जिन्होंने फर्स्ट पाइल को चूज़ किया है, थर्ड मैसेज उनके लिए क्या है। ये मैसेज आपके रिलेशनशिप के लिए है। आपके लिए रिलेशनशिप जो है वो 2021 में अच्छी रहेंगी। आपकी लाइफ में कोई आ सकता है, कोई नया रिश्ता आपका जुड़ सकता है। पर एक बात मैं यहाँ पर ज़रूर कहूँगी कि आपके लिए जो मैसेज है उसमें ये ज़रूर लिखा है कि आप क्विकली कोई डिसीजन ना लें। ये जो ईयर है ये 2021 का ईयर जल्दबाजी में कोई भी फैसला करने का साल नहीं है। आपको कोई भी फैसला जल्दबाजी में नहीं करना। रिश्तों को लेकर थोड़ा सा आपको केयरफुल होना होगा, क्योंकि अगर आप क्विकली कोई भी डिसीजन लेंगे तो वो डिसीजन गलत हो जाएगा, वो चाहे आपके रिश्तों को जोड़ने का हो या आपके रिश्तों को तोड़ने का हो। तो इसलिए कोई डिसीजन आपने बहुत क्विकली नहीं लेना, अगर आप कोई भी डिसीजन लेना चाहते हैं तो किसी की काउंसलिंग के ज़रिए लें, किसी का साथ लेकर चलें।
इस साल में एक बात का ध्यान रखें कि किसी के साथ भी आपकी वजह से गलत ना हो, इसका आपको ज़रूर ध्यान रखना है। आप किसी के साथ गलत तरीके से बात ना करें, किसी के साथ गलत तरीके की भाषा का इस्तेमाल ना करें, जो हो सकता है कि आप करें। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इसका ज़रूर ध्यान रखें। इससे रिश्तों में कोई ना कोई कड़वाहट आ सकती है, रिश्ते बिगड़ सकते हैं। जो लोग लव मैरिज करना चाहते हैं, आप लोगों के लिए ये संदेश है कि जल्दबाजी में निर्णय नहीं करना है, जल्दबाजी में आगे नहीं जाना है। 21 आपको यही कहता है कि अगर कोई भी डिसीजन लेना है अपनी लाइफ के लिए तो थोड़ा-सा आप एंजल्स की हेल्प ले सकते हैं, आप उन पर विश्वास कर सकते हैं, आप अपने घर के बड़े लोगों पर विश्वास कर सकते हैं, उनका साथ लेकर आगे बढ़ सकते हैं। यही आपके लिए universal message है, एंजल्स मैसेज है कि आपको केयरफुल होकर आगे जाना है। रिश्तों के मामले में आपको किसी भी तरह से कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, आपको क्विकली डिसीजंस नहीं लेने हैं। इस टाइम पर आप थोड़े ब्लंट नज़र आएंगे, तो इसलिए आपको किसी भी तरह से जल्दबाजी में फैसला नहीं करना। यही आपके लिए यूनिवर्सल गाइडेंस है। तो ये थी हमारी पाइल नंबर 1 की रीडिंग। क्या आपके लिए क्या है एंजल्स का मैसेज, क्या है देवी माँ का मैसेज। आपके तीनों मेजर पॉइंट्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं, आपकी हेल्थ, आपका करियर और आपका रिलेशनशिप। अब हम बात करेंगे जिन्होंने पिक्चर नंबर 2 को चूज़ किया है, देवी माँ का आपके लिए 2021 में क्या संदेश है। चलिए जानते हैं यहाँ पर आपके लिए क्या संदेश है उनका। सबसे पहले बात करते हैं आपके करियर की, आपके काम की, आपके फाइनेंसेस की, क्योंकि लाइफ में सबसे ज़्यादा ज़रूरी पॉइंट यही होता है कि आप किस तरह से अपने जीवन को बिता रहे हैं। आपके लिए करियर को लेकर जो मैसेज निकल कर आया है वो बहुत ही खूबसूरत मैसेज है। आपके लिए यहाँ पर है क्लैरिटी ऑफ पर्पस, क्योंकि आपको इस टाइम पर आप जिस पर्पस के लिए भी आगे बढ़ना चाहते हैं करियर में, जहाँ पर भी आप जाना चाहते हैं, आपको वहाँ पर क्लैरिटी मिलेगी। आपने जो सोचा है, जो आपने प्लान्स किए हैं, वो सब 2021 में सक्सेसफुल होने वाले हैं। तो इसलिए आपके लिए तो बहुत अच्छी बात है, बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। आपको यहाँ पर किसी बात के लिए भी चिंता की ज़रूरत नहीं है। आपने जो सपने देखे हैं, जो सोचा हुआ है, वो ज़रूर इस टाइम पर पूरा होगा। 21 आपके लिए कंप्लीशन का टाइम होगा और आप अपने जो भी चीज़ें आपने आपके ड्रीम प्रोजेक्ट्स थे वो सब पूरे हो सकते हैं। तो आपको उसी तरफ फोकस करना है, आपको आगे बढ़ना है, नॉलेज लेनी है। जिन लोगों ने पाइल नंबर 2 को चूज़ किया है, पिक्चर 2 को चूज़ किया है, देवी माँ आपसे कहना चाहती हैं कि ये टाइम आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है। आपको कोई अच्छी नौकरी मिल सकती है। जो लोग नौकरी के लिए बहुत देर से परेशान चल रहे थे, आपको बहुत अच्छी नौकरी इस टाइम पर मिल सकती है। आपकी सराउंडिंग्स में ही वो काम होगा। आपको ब्लेसिंग मिल रही है यहाँ पर देवी माँ की, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो भी चीज़ें आपने सीखी हैं, जो भी एक्सपीरियंस आपने गेन किया है, वो ऐसे ही नहीं जाएगा। आपको इसका रिज़ल्ट 2021 में ज़रूर मिलेगा। आपने अगर
ईयर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखी हैं तो वो सब प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। ये बहुत ही प्रेशियस टाइम होगा आपके लिए, तो इस मूवमेंट को आप इंजॉय करेंगे। आप अपने काम के लिए चिंतित नहीं होंगे, फाइनेंसेस आपके बहुत अच्छे होंगे, फाइनेंशियल कंडीशंस अच्छी हो जाएंगी, पीछे जो भी स्ट्रगल आपने की है वो सब ख़त्म हो जाएगी। तो ये करियर के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। अब बात करते हैं हम आपकी हेल्थ के लिए कि 21 आपकी हेल्थ के लिए कैसा होगा। चलिए जानते हैं पिक्चर नंबर 2 जिन्होंने चूज़ किया है, आपकी हेल्थ कैसी रहेगी, क्या स्पिरिचुअल गाइडेंस है। हेल्थ के लिए थोड़ा सा आपको संभल कर चलने की ज़रूरत है, क्योंकि ये टाइम आपके लिए वाइजली चलने का टाइम है। आपके लिए यहाँ पर इमोशंस बहुत ज़्यादा आपको हर्ट कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें, हमारे पास चॉइस नहीं होती और हम बहुत सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। तो यहाँ पर इमोशनल नहीं होना, आपको बहुत पेशेंस के साथ चलना है। 21 में कुछ ऐसे मूवमेंट्स आ सकते हैं जो आपको इमोशनली हर्ट करें, जिसकी वजह से आप प्रॉब्लम झेल सकते हैं। तो ये टाइम आपके लिए इमोशनली हर्ट होने का टाइम नहीं है। यही यूनिवर्सल गाइडेंस आपको दे रही हैं देवी माँ यहाँ पर कि आपको इमोशनली स्ट्रांग होना है, आपको अपनी will power का सही इस्तेमाल करना है, तभी हेल्थ अच्छी रह पाएगी। अगर ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा इमोशनल होंगे तो हेल्थ पर इसका प्रभाव हो सकता है। आपको अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल करना है, सही डायरेक्शन पर आपने काम करना है और अपने आप को थोड़ा सा will power को स्ट्रॉन्ग करके चलना है 21 में। तो ये चीज़ें आपकी हेल्प कर सकती हैं। आपको फोकस्ड रहना है, करियर पर ध्यान देना है, वहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो हेल्थ को लेकर ज़्यादा आपको चिंतित रहना पड़ सकता है 21 में। आपको इसके लिए थोड़ा सा अवेयर होना होगा और ज़्यादा इमोशनल नहीं होना, इसका ज़रूर ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं और थर्ड मैसेज आपके लिए लेते हैं। यहाँ पर आपके लिए थर्ड जो मैसेज है वो रिलेशनशिप को लेकर है। रिलेशनशिप के लिए आपको बहुत अच्छी न्यूज़ यहाँ पर मैं देने वाली हूँ। काफ़ी अच्छी एनर्जीज़ हैं, आपके लिए कुछ नया और एक्साइटिंग होगा। जो लोग यहाँ पर किसी रिश्ते की वेट कर रहे हैं कि उनकी लाइफ में कुछ नया होने वाला हो या कोई रिश्ता आए, तो वो 21 का वेट अब उनका ख़त्म होगा। 21 में उनको कोई ना कोई नया रिश्ता जुड़ सकता है, कोई आपकी लाइफ में आ सकता है, शादियाँ हो सकती हैं, कुछ नया आपके जीवन में ज़रूर होगा। जो लोग कपल हैं, मैरिड हैं, उनके लिए यहाँ पर गुड न्यूज़ भी मिल सकती है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। तो कुछ ना कुछ एक्साइटिंग और नया इस साल आपके लिए ज़रूर होगा। 21 आपके लिए बहुत ही हैप्पी मोमेंट लेकर आएगा। आपके रिश्ते बहुत अच्छे चलेंगे। जो लोग पहले से ही रिलेशनशिप में हैं वो भी अपने लिए कुछ नया और एक्साइटिंग कर सकते हैं। तो लगभग लगभग आपके लिए ये साल बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कुछ आपको कंट्रोल करना है इमोशंस को लेकर, आपको रिश्तों में भी थोड़ा सा इमोशनल कम होना है क्योंकि हेल्थ इम्प्रूव करने के लिए ये ज़रूरी है। तो रिश्ते बहुत अच्छे चलेंगे, इसलिए अपने कॉन्फिडेंस को बरकरार रखें, विल पावर को स्ट्रॉन्ग करें, कुछ एक्साइटेड करने की कोशिश करें। शादियां हो सकती हैं, नए रिश्ते जुड़ सकते हैं, पुराने जो टूटे हुए रिश्ते थे उनके लिए भी कुछ नया रिश्ता आपके जीवन में आ सकता है। तो आपके लिए नंबर टू पाइल जिन्होंने चूज़ किया है, इस पिक्चर को चूज़ किया है, देवी माँ का यही संदेश है कि आपके जीवन में नया कुछ ज़रूर होगा। 21 का वेट आप ज़रूर करें, आपकी लाइफ में बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटीज़, बहुत ही अच्छे रिश्ते आपको मिलेंगे। ये थी हमारी सेकंड पाइल की रीडिंग। अगर आपको रेजोनेट हुई हो, अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे बात करते हैं हम थर्ड पिक्चर की, जिन्होंने देवी माँ की इस थर्ड पिक्चर को चूज़ किया है। आपके लिए 21 का टाइम कैसा होगा और क्या संदेश आपके लिए हैं, क्या तीन मैसेज निकल कर आए हैं, चलिए वन बाय वन डिस्क्लोज करते हैं इनको। सबसे पहला मैसेज हम लेते हैं जो आपके, अ, यहाँ पर करियर को लेकर है और आपके फाइनेंसेस को लेकर है। कैसा रहेगा 21 आपके लिए, कहाँ फोकस करना है, कहाँ रुकना है, चलिए जानते हैं। पाइल नंबर थ्री जिन्होंने चूज़ किया है, इस माँ की पिक्चर को चूज़ किया है, तो वहाँ पर आपके लिए कुछ, अ, डिफरेंट सा मैसेज निकल कर आया है। आपको अपने पास्ट को छोड़ना होगा। आपको अपने पास्ट में जो भी बुरी चीज़ें हुई या अच्छी चीज़ें हुई, दोनों को ही छोड़ देना है और आपके लिए लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। ये चेंज आपको एक्सपीरियंस देगा, ये चेंज आपको बहुत सारी चीज़ों को सिखाएगा और आपकी लाइफ में काफ़ी बड़ा चेंज करियर को लेकर होगा। हो सकता है आपकी ट्रांसफ़र हो जाए, हो सकता है आपके लिए कुछ आपको नई जॉब ढूंढना पड़े, नया काम करना पड़े। पर मैं यहाँ पर आपको एक बात कह सकती हूँ कि माँ आपको संदेश देना चाहते हैं कि जो भी आपके साथ होगा वो आपको एक नई दिशा की तरफ लेकर जाएगा। एक नया पाथ आप चुनेंगे, एक रास्ता नया आप चुनेंगे जो आपके अच्छे के लिए होगा। आप इसे बुरा समझकर इस चेंज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो ये आपकी गलती होगी। आपको इसे एक्सेप्ट करना चाहिए। आपके लिए ये लाइफ पर्पस, अ, एक नए तरीके से आपके सामने आएगा। आप हो सकता है रेस्टलेस हो जाएं, हो सकता है आप बहुत सोचें, हो सकता है आपके पास चॉइस ना हो, पर ये रास्ता आपके लिए बहुत ही अच्छा रास्ता साबित हो सकता है। आप अपने प्लान्स को जो भी आपने किए हुए थे उनको पूरा कर पाएंगे। आप इस ट्रांसफॉर्मेशन को अगर एक्सेप्ट करते हैं तो आपका जीवन बिल्कुल बदल जाएगा। ये एक्शन लेने का समय है। 2021 में आप एक्शन लीजिए। जो भी आपने सोचा था, आपने प्लान्स किए थे, हो सकता है वो चेंज करने पड़े, पर ये चेंज आपके भले के लिए, आपके अच्छे के लिए होगा। यही आपके लिए संदेश है। कभी-कभी हम खुद नहीं समझ पाते कि जो चेंज हमारे जीवन में आ रहा है वो कैसा है, पर यहाँ पर आपके लिए मैसेज यही है कि ये चेंज आपके जीवन में अच्छे के लिए आ रहा है। तो इसे एक्सेप्ट कीजिए, आप घबराइए नहीं, बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। आपके साथ माँ की एनर्जीज़ हैं, यूनिवर्सल एनर्जीज़ हैं और आप स्पिरिचुअली बहुत स्ट्रांग हैं, तो आप इससे निकल जाएंगे। ये चेंज अगर आपको मुश्किल लग रहा है तो सरेंडर कर दीजिए और माँ को साथ लेकर चलिए, तो आपके साथ ज़रूर अच्छा होगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर
आपके लिए आपकी हेल्थ को लेकर कि 2021 में हेल्थ कैसी रहने वाली है और आपके लिए संदेश क्या है। आपके लिए ये जो टाइम है ये पर्सनल पावर को इन्हांस करने का टाइम है। इस टाइम पर आप पर्सनली बहुत ज़्यादा इमोशनल हो सकते हैं और ये इमोशंस आपको तंग कर सकते हैं। पास्ट में जो भी चीज़ें आपने देखी, आपके साथ जो भी रिश्तों में हुआ, जो भी आपके साथ आपके करियर में हुआ, वो आपको परेशान कर सकता है, जिसकी वजह से हेल्थ पर इसका इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। तो let go करने का टाइम है। 21 आपको कहता है कि पुरानी चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ेंगे तभी आप सक्सेसफुल हो पाएंगे, तभी आप हेल्दी रह पाएंगे, तभी आप कुछ नया कर पाएंगे। यहाँ पर एंजल्स आपसे कहना चाहते हैं कि कभी-कभी हमें उन रास्तों को हमेशा छोड़ देना चाहिए जो हमारे अच्छे के लिए नहीं होते। तो आपको डिसीजन लेना है इस टाइम पर, आपको चेंज को एक्सेप्ट करना है और आगे बढ़ना है। हो सकता है आपके मन पर इसका दबाव हो, प्रेशर हो, परेशानी हो, आप लोग इसे छोड़ ना पाएँ, पर आपको अगर छोड़कर आगे बढ़ जाएंगे तो आपकी हेल्थ भी इम्प्रूव होगी, आपको खुशी भी मिलेगी और आप एक नए रास्ते पर भी चल पड़ेंगे। पुरानी चीज़ों को अगर भूलेंगे तभी नए रास्ते आपको अच्छी राह दिखाएंगे। तो यही आपके लिए मैसेज है, तो इसे एक्सेप्ट कीजिए, तभी आप स्पिरिचुअली ग्रो कर पाएंगे, हेल्दी रहेंगे और आप वेल्दी भी रहेंगे। तो आपके लिए यही मैसेज है। यहाँ पर अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर आपके लिए जो थर्ड मैसेज निकल कर आया है
वो है आपके रिश्तों को लेकर। तो आपके रिश्ते कैसे रहेंगे, 2021 का साल आपके रिश्तों को लेकर कैसा रहेगा, ये मैं आपको आज बताने वाली हूँ। आपके लिए जो मैसेज निकल कर आया है वो बहुत ही खूबसूरत मैसेज है। इसका मतलब ये है कि आप अपनी पुरानी यादों से बाहर आने की जो कोशिश कर रहे हैं वो इस समय पर आपको हिम्मत देंगी और आप इन यादों से बाहर आ जाएंगे। जो लोग किसी रिश्ते से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, जिनका कोई डाइवोर्स केस चल रहा है या जो सेपरेशन में है, वो अपने इस रिश्ते से बहुत जल्दी बाहर निकल जाएंगे और एक नए रिश्ते की तरफ बढ़ने के लिए अपने फ्यूचर की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ पर मैं देख सकती हूँ, यहाँ पर आपके लिए ट्रैवल दिखाई दे रहा है मुझे। आप कहीं यात्रा कर सकते हैं अपने रिश्तों को लेकर, कहीं बाहर जा सकते हैं अपने रिश्तों को लेकर। हो सकता है कि कोई रिश्ता आपसे बहुत दूर का हो जो आपके साथ जुड़े। ये जर्नी आपके लिए बहुत अच्छी जर्नी होगी और एक स्पिरिचुअल जर्नी होगी। यहाँ पर हालांकि हम बात यहाँ पर रिश्तों की कर रहे हैं, पर जहाँ पर अध्यात्म आ जाता है या स्पिरिचुअलिटी आ जाती है, वहाँ पर रिश्ते भी अपने आप अच्छे होने लगते हैं। जो चैलेंजिंग टाइम आपने फेस किया है, अब आपको एक आशा की किरण दिखाई देगी। अब आप एक नई जर्नी का स्टार्ट करेंगे। अब आपकी लाइफ में कुछ नया आएगा, कुछ पॉजिटिव आएगा। पीछे की यादों को बिल्कुल छोड़ दीजिए, आप एक नई राह पर आगे बढ़ेंगे। देखिए, आपके करियर में भी यही रीडिंग मैंने देखी है, यही चीज़ आई है कि आपको अब कहीं मूव ऑन करना चाहिए, कहीं जाना चाहिए, किसी नए राह को पकड़ना चाहिए और वो राह आपके अच्छे के लिए होगी। तो यहाँ पर भी यही मैसेज आया है। तो आपको इस मैसेज को इग्नोर नहीं करना चाहिए क्योंकि यूनिवर्स आपसे वही कहना चाहता है, माँ आपसे वही कहना चाहती है कि आप इसके आगे चलें, इस जर्नी में आगे चलें, इस यात्रा में आगे चलें। वो आपको रास्ता दिखाने के लिए आपके आगे आगे आपके साथ साथ चलेंगी और आपको सही दिशा की तरफ लेकर जाएंगी। बस आपको उन साइंस को, उन सिंबल्स को समझना है, बस आपको उन्हीं पर आगे चलना है। आप जब किसी मुश्किल राह पर होते हैं तब जब भगवान आकर आपका हाथ पकड़कर आपको आगे ले जाते हैं तो उससे अच्छा बेहतर क्या हो सकता है। तो इसलिए उनके मैसेज को समझें, उनके संदेश को जानें और तभी आप अपना एक स्टेप आगे आराम से ले पाएंगे। आप बिना किसी डर के, बिना किसी भय के, बिना किसी चिंता के आगे बढ़ेंगे और ये देवी माँ का संदेश है आपके लिए। पुराने रिश्ते जितने भी थे जो आपको दर्द देकर गए हैं, अब आप इस दर्द से बिल्कुल बाहर आ जाएंगे। तो ये आपके लिए अच्छा संदेश है 2021 के लिए। आपको मूव ऑन करना चाहिए, आगे जाना चाहिए और उन साइंस को, उन सिंबल्स को समझना चाहिए, उन संदेशों को समझना चाहिए जो भगवान आपको देना चाहते हैं। तो ये थी हमारी पिक्चर नंबर थ्री की रीडिंग, जिन्होंने इन देवी माँ को पसंद किया है, इनको सिलेक्ट किया है। देखिए, देवी माँ के बहुत रूप हैं, जो रूप आपको अच्छा लगता है वही आपका रूप है। इसलिए माँ के संदेश को अपना संदेश मानिए, अपने लिए संदेश मानिए और आगे बढ़ते जाइए। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आप ऐसी ही रीडिंग्स को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए अपना प्यार इस चैनल पर ज़रूर बनाए रखें। आपका इस रीडिंग को देखने के लिए धन्यवाद।